नमस्कार, शुरुआत करते हैं टॉप टेन खबरों के साथ। उत्तर प्रदेश के इटावा में बुधवार को भीषण सड़क हादसा हो गया। इस हादसे में पांच लोगों के मरने की खबर है। यह घटना इटावा-सैफई मार्ग पर हुआ। रिपोर्ट्स की माने तो इटावा की तरफ जा रही कार का टायर फटने के बाद वह अनियंत्रित होकर दूसरे साइड पर जा पहुंची। वाराणसी में ईवीएम विवाद को लेकर हुए बवाल और विवाद के बाद प्रशासन की तरफ से बड़ी कार्रवाई की गई। ईवीएम के लिए नोडल अधिकारी बनाए गए एडीएम आपूर्ति नलिनीकांत सिंह को निर्वाचन कार्य से हटा दिया गया। वाराणसी में प्रशिक्षण के लिए जा रही ईवीएम लदी गाड़ी पकड़ने के बाद हुए बवाल के मामले में प्रशासन ने तीन सौ अज्ञात पर हत्या के प्रयास समेत कई धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया। एडीजी जोन राजकुमार रामकुमार की गाड़ी पर पथराव हुआ था। सोनभद्र के घोरावल में बने मतगणना केंद्र परिसर में मतपेटी और मतपत्र लादी लदी गाड़ी मिलने के मामले में एसडीएम पर कार्रवाई की गई है। जिला प्रशासन ने एसडीएम को हटा दिया। यूपी विधानसभा चुनाव 2022 की मतगणना कल यानी 10 मार्च को होनी है। यूपी पुलिस ने इसके लिए बड़े पैमाने पर तैयारी की। प्रदेश के ADG law and order Prashant Kumar ने यूपी पुलिस की तैयारियों की जानकारी देते हुए हुड़दंगियों को चेतावनी दी कि मतगणना के दौरान गड़बड़ी फैलाने की कोशिश की तो कठोर कार्रवाई की जाएगी। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने ईवीएम चोरी और काउंटिंग में धांधली को लेकर दबाव बनाए जाने का आरोप लगा दिया है। अखिलेश ने इसे भी साजिश से जोड़ दिया है। सपा अध्यक्ष को मोदी सरकार में मंत्री के मंत्री एसपी बघेल ने जवाब दिया, जो उन्हें करहल में भी चुनावी मात देने के लिए तैयार हैं। एसपी बघेल ने अखिलेश के आरोपों को खारिज करते हुए पूछा कि यदि ईवीएम में धांधली संभव है तो बीजेपी उन राज्यों में भी सरकार क्यों नहीं बना लेती जहां विपक्षी दलों की जीत हुई। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यूक्रेन से सुरक्षित वापस लौटे गोरखपुर के छात्रों से बुधवार को गोरखनाथ मंदिर में मुलाकात की। उन्होंने छात्रों का हालचाल पूछा और हौसला बढ़ाते हुए कहा कि चिंता मत कीजिए। वाराणसी में ईवीएम को लेकर रात बढ़ती ही जा रही है, रार बढ़ती ही जा रही है। समाजवादी पार्टी और सुभाषपा ने लखनऊ में चुनाव आयोग को इसे लेकर ज्ञापन सौंपा। समाजवादी पार्टी ने चुनाव आयोग से वाराणसी में ईवीएम में गड़बड़ी और बरेली के स्ट्रांग रूम के बाहर सादे बैलेट पेपर के वीडियो का संज्ञान लेते हुए जिला निर्वाचन अधिकारी पर कार्रवाई करने की मांग की। असंगठित क्षेत्र के कामगारों के पंजीकरण के मामले में यूपी ने देश में कीर्तिमान स्थापित किया। केंद्रीय ई श्रम पोर्टल पर श्रमिकों के पंजीकरण में प्रदेश पूरे देश में पहले स्थान पर है। देश के सबसे बड़े बोर्ड की परीक्षा तिथियां घोषित कर दी गई हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद दसवीं बारहवीं की परीक्षाएं 24 मार्च 2022 से शुरू होंगी। यूपी बोर्ड हाई स्कूल की परीक्षा 24 मार्च से 12 अप्रैल तक 2022 तक चलेगी, तो वहीं इंटर की परीक्षा 24 मार्च से 12 अप्रैल 2022 तक चलेगी। धन्यवाद।